हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ctet paper 2 के लिए मैथ्स के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि ऑनलाइन एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, measure of two supplementary angles are two A plus B and three A minus B, then value of three A is equal to. तो यहाँ पर जो बोला गया है कि दो सप्लीमेंट्री एंगल है, ठीक है, वो हमें दिए हुए हैं, हमें बताना है कि थ्री ए की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए सप्लीमेंट्री एंगल होते हैं जब दो एंगल का सम 180 डिग्री हो जाए। तो हमारा पहला एंगल है एंगल 1 जो दे रखा है वो two A plus B degree दे रखा है और एंगल 2 जो दे रखा है थ्री ए माइनस बी है, और ये दोनों सप्लीमेंट्री है, मतलब एंगल 1 प्लस एंगल 2 जो है हमारा 180 डिग्री होगा। तो two A plus B plus three A minus B is equal to one eighty degree, ये बी कैंसिल हो जाएंगे, five A is equal to one eighty, तो ए की वैल्यू आई एक सौ अस्सी बटे पाँच, पाँच से कैंसिल करा, पाँच तीन पंद्रह, तो यहाँ पर जो ए की वैल्यू होगी वो आ गई हमारे पास 36, ठीक है, ए की वैल्यू 36 है। अब क्वेश्चन में हमें क्या बोला है, हमें बोला है थ्री ए की वैल्यू बतानी है, तो थ्री इंटू थर्टी सिक्स कर देंगे, तीन छः अठारह, तीन तीन नौ और एक दस, तो एक सौ आठ, एक सौ आठ जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसको हमें सिंप्लीफाई करके बताना है इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ दे रखा है five four, four by three की पावर टू और होल पावर थ्री दे रखा है, तो यहाँ पर ये दोनों पावर मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये हो जाएगा चार बट्टे तीन, इसकी पावर हो जाएगी छः गुना दो बट्टे तीन, इसकी पावर माइनस चार है, इंटू, अब देखिए 27 जो है इसको मैं लिख सकता हूँ 3 का क्यूब, और 16 जो है इसको लिख सकते हैं हम 4 का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, ठीक है, और 2 की पावर 4 भी लिख सकते हैं, और पावर कितना हो जाएगा यहाँ पर, पावर हो जाएगा यहाँ पर 2 और डिवाइडेड बाय 3 की पावर 3 है। अब देखिए इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिखें तो चार बट्टे तीन की पावर छः गुना, अब यहाँ पर पावर माइनस में इसको प्लस में करने के लिए जो फ्रैक्शन दे रखा है दो बट्टे तीन, ये उल्टा कर देंगे, 3 ऊपर 2 नीचे, तो पावर हमारी प्लस में हो गई, इंटू यहाँ पर ये जो है 2 दोनों से मल्टीप्लाई होगा, तो 3 की पावर छः और 4 से करेंगे तो 2 की पावर 8 हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर अपॉन में 1 है तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, 1 ऊपर और 3 की पावर 3 यहाँ नीचे आ जाएगा। अब इसको हम कैंसिल कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको कैंसिल करने के लिए हम क्या करेंगे, 4 की पावर छः बटे तीन की पावर छः इंटू तीन की पावर चार बटे दो की पावर चार इंटू तीन की पावर छः बटे दो की पावर आठ इंटू एक बटे तीन की पावर तीन। अब इसको कैंसिल कर लेते हैं। देखिए इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर एक तीन की पावर एक बचेगा, ठीक है, और यहाँ पर चार की पावर कितनी है, चार की पावर छः है। यहाँ पर तीन की पावर छः से तीन की पावर छः कट गया, तो चार की पावर छः को मैं लिख सकता हूँ दो की पावर दो और होल पावर सिक्स, और नीचे जो है हमारा ऊपर हमारे पास एक तीन एक तीन की पावर वन भी बचा है, ये वाला, ठीक है, ये भी लिख दिया। अब यहाँ टू और टू बेस सेम रहेगा तो पावर ऐड हो जाएगी, बारह हो जाएगा, तो ऊपर हो गया दो की पावर बारह गुना तीन की पावर वन और नीचे दो की पावर बारह, इससे ये कैंसिल, तो इसका आंसर जो आया वो आया ऑप्शन नंबर फर्स्ट थ्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन। अब इसमें बोला गया है कि एक पी क्यू आर एक ट्राइंगल है, ठीक है, तो यहाँ पर पी क्यू आर एक ट्राइंगल लिख देते हैं। इस तरीके से हमने एक ट्राइंगल ड्रॉ कर लिया, ठीक है, पी क्यू और आर। आगे वाला साइड जो क्यू पी है उसको हम आगे बढ़ाते हैं एस तक, क्यू और पी इसको आगे एस तक बढ़ा लेते हैं, ठीक है। If angle R P S, R P S ये वाला जो एंगल है, ये जो पी पॉइंट है वो 108 डिग्री है। एंगल क्यू जो है वो हमारा कितना है, 20 डिग्री, ये दे रखा है। हमें वैल्यू बतानी है angle three angle R plus two angle Q की वैल्यू, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ये दे रखा है बाहर वाला एंगल, तो इससे हम ये आर वाला निकाल सकते हैं जिसको मैंने एक्स ले लिया है। तो हमारा जो एंगल are होगा वो कितना हो जाएगा, अब देखिए यहाँ पर प्रॉपर्टी होती है जो बाहर का एंगल होता है, ये एक्सटर्नल एंगल है, इन दोनों के सम के इक्वल होगा। तो यानी कि 108 में से माइनस करेंगे 20 को तो 88 डिग्री आ गया एंगल are, ठीक है। अब एंगल क्यू जो है, एंगल क्यू तो हमें ऑलरेडी दिया हुआ है कितना, 20 डिग्री, हमें वैल्यू निकालनी है three angle R plus two angle Q की, तो three into eighty eight plus two into twenty, तो ये कितना है, तीन छः अट्ठा, तीन अट्ठे चौबीस, छब्बीस प्लस चालीस, तो ये जाएगा तीन सौ चार डिग्री। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें बोला है कि हम अगर हम इसको डिवाइड करें इससे तो हमारा रिजल्ट क्या होगा। तो देखिए इसको अगर हम डिवाइड करें तो हमारे पास है x की power three minus five x square minus twenty four x, ठीक है, और यहाँ पर है हमारा four x square minus nine y square divided by X into x minus eight, two x minus three y. अब देखिए ऊपर अगर मैं यहाँ पर इनमें से ये जो दे रखा पहला वाला, इसमें x common ले लूँ तो यहाँ बचेगा x square minus five x minus twenty four, और यहाँ पर मैं एक प्रॉपर्टी अप्लाई कर देता हूँ, यहाँ लिख सकता हूँ two x minus three y और two x plus three y, और नीचे हमारे पास क्या है, x है, x माइनस एट है और two x minus three y है। इससे ये कैंसिल हो जाएगा, x से x cancel हो जाएगा। अब मैं इसके अगर फैक्टर करके लिखूँ, ठीक है, तो इसके फैक्टर क्या हो जाएंगे हमारे, बारह, बारह दूनी चौबीस, ट्वेंटी फोर के अगर मैं फैक्टर लिखूँ आठ तिया चौबीस, तो x square minus eight x plus three x minus twenty four ये हो गया, और एक फैक्टर बचा two x plus three y, ठीक है, और नीचे हमारे पास है एक्स माइनस एट, तो यहाँ कॉमन लेंगे तो ये आएगा एक्स माइनस एक्स कॉमन लिया तो x minus eight plus three common लिया एक्स माइनस एट, ये हो गया, और एक साथ में था two x plus three y और नीचे हमारे पास है एक्स माइनस एट, तो ऊपर फैक्टर आया एक एक्स माइनस एट और x plus three, two x plus three y और नीचे है एक्स माइनस एट, तो ये कैंसिल हो गया। तो ऑप्शन हमारे पास है एक्स प्लस थ्री और two x plus three y, option number पहला इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है, अगला क्वेश्चन हमारे पास है, किसी फैक्ट्री को कुछ वस्तुएं तिरसठ दिन में निर्मित करने के लिए बयालीस मशीनों की आवश्यकता पड़ती है। यह प्रस्ताव दिया जाता है कि इतनी ही वस्तुओं को एक्स मशीनों का प्रयोग करते हुए चौवन दिन में निर्मित किया जाए, तो थ्री एक्स का मान बताना है क्या होगा। तो देखिए तिरसठ वस्तुएं कितने मशीनों से तैयार की जाती है, बयालीस, तो इंटू बयालीस बराबर होगा एक्स मशीनें इंटू चौवन दिन में जो बनती है, क्योंकि यहाँ पर बोला है वस्तु की संख्या बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू जो निकलेगी sixty three into forty two upon में फिफ्टी फोर आ जाएगा, नौ छिक चौवन, नौ सत्ते तिरसठ, छः कम छः, छः सत्ते बयालीस, तो ये आ गया हमारे पास फोर्टी नाइन। एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टी नाइन। हमें वैल्यू निकालनी है थ्री एक्स की, तो थ्री इंटू फोर्टी नाइन करेंगे, तीन निम सत्ताईस और तीन चौक बारह दो चौदह, वन फोर्टी सेवन इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसको सिंप्लीफाई करके बताना है इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ब्रैकेट ओपन करेंगे, ये जो x है पहला वाला, इसको इस पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो x को मल्टीप्लाई करना है two x minus three y plus z से, और फिर y को भी हमें इस पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना है, तो प्लस y को मल्टीप्लाई करना है two x minus three y plus z से, और लास्ट में जो दे रखा minus two x minus three y into z, तो ये यहाँ लिख लेते हैं माइनस का जो z है वो हो जाएगा two x minus three y. तो यहाँ पर ब्रैकेट ओपन करेंगे तो यहाँ आएगा two x square Three x y plus x z, y से करेंगे तो plus two x y minus three y square plus y z, और माइनस से ब्रैकेट ओपन करेंगे तो minus two z x plus three z y. अब इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो एक्स स्क्वायर वाली जो टर्म है एक ही है, तो टू एक्स स्क्वायर तो सेम रहेगा। अब एक्स वाई वाली टर्म एक ये रही हमारे पास, ठीक है, एक्स वाली टर्म एक ये टर्म है हमारे पास और एक ये है, और इसके अलावा और कोई नहीं है। तो ये हो जाएगा माइनस प्लस माइनस, तो माइनस का एक्स वाई ये हो गया। और एक्स जेड वाली टर्म हमारे पास दो है, एक ये है और एक नीचे है, तो माइनस एक्स जेड हो जाएगा। और उसके बाद वाई स्क्वायर वाली टर्म तो एक ही है, तो minus three y Z square और प्लस का फोर जेड वाई। तो ये अगर हम ऑप्शन में देखें तो कौन सा वाला है, तो देखिए टू एक्स स्क्वायर हमारा तीनों में ही है, चारों में ही है, माइनस एक्स वाई हमारा स्टार्टिंग के तीन में है, एक्स और जेड माइनस का एक्स जेड जो है हमारा माइनस का एक्स और जेड सिर्फ इसमें है, ठीक है, माइनस का एक्स जेड हमारा इसमें आ गया, और उसके बाद माइनस का थ्री वाई स्क्वायर प्लस का फोर, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें बोला गया है if the diagonal of a rhombus are x and y then the length of the side of the rhombus is. तो रोम्बस जो है हमारा इस तरीके से होता है, इसकी चारों साइड इक्वल होती है, ठीक है, और इसकी जो डायगनल है, एक डायगनल हमारा y है और दूसरा हमारा x है, ठीक है। तो ये जो है बाइसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पर, ठीक है। तो यहाँ पर पूरा A से लेके B तक, A से B अगर हमारा y है और ये C और D, C और D हमारा x है और सेंटर हमारा O है, तो AO हमारा y by two आ जाएगा और हमारा जो है CO x by two आ जाएगा। तो यहाँ पर ये हो गया y by two और ये x by two. तो यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे तो ए सी निकाल लेंगे, तो ए सी स्क्वायर जो आएगा हमारा x by two का square plus y by two का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा under root x square by four plus y square by four, तो one by two under root x square plus y square इसका साइड होगा। तो ऑप्शन नंबर जो है हमारा सेकंड इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है if E F and V are respectively the number of edges, faces and vertices of a square pyramid then the value of two E minus F plus two V. तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पता होना चाहिए स्क्वायर पिरामिड दिखता कैसा है। तो अगर हम स्क्वायर पिरामिड बनाएं, ये नीचे का हमने ये स्क्वायर बना दिया है, ठीक है, और पिरामिड है तो ऊपर हमारा ये इस तरीके से ट्रायंगुलर शेप में बनेगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये हमारा हो गया स्क्वायर पिरामिड। तो यहाँ पर जो है एजेस ई कितना हो जाएगा, एट होती हैं। उसके बाद फेसेस हमारे यहाँ पर फाइव है और वर्टिसेस भी फाइव है। हमें वैल्यू निकालनी है two E minus F plus two V की। तो टू इंटू ई हमारा एट हो गया, एफ हमारा फाइव है और वी भी हमारा फाइव है, तो ये तो सोलह हो गया, सोलह माइनस पाँच और ये दस, ठीक है। सोलह माइनस पाँच किया ग्यारह प्लस दस इक्कीस, तो ऑप्शन नंबर पहला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का है। इसमें बोला गया था a number is selected at random from the number twenty nine to forty eight, what is the probability that the selected number is not a prime number. तो देखिए यहाँ पर जो नंबर है उनतीस से लेके हमारा अड़तालीस तक है, तो यहाँ पर प्राइम नंबर देख लेते हैं कौन कौन से हैं, ठीक है। तो प्राइम नंबर्स हमारे पास जो है उनतीस भी होता है, ठीक है, इकतीस होता है, उसके बाद हमारे पास जो है सैंतीस होता है, फिर forty one, forty three, forty one हो गया, फोर्टी थ्री हो गया, उसके बाद हमारे पास फोर्टी सेवन भी प्राइम नंबर है, ठीक है। ये प्राइम नंबर है। यहाँ पर कितने हो गए टोटल, छः प्राइम नंबर है। और यहाँ पर टोटल नंबर्स कितने होंगे ट्वेंटी नाइन से फोर्टी एट तक, वो कैसे निकालेंगे। देखिए लास्ट वाला जो हमारा फोर्टी एट है, माइनस कर देंगे उनतीस से पहले कितने अट्ठाईस, तो ये आ गया हमारे पास बीस। तो टोटल नंबर जो है वो ट्वेंटी है, ठीक है। तो नॉट प्राइम, जो प्राइम नंबर नहीं है वो कितने हो गए, बीस में से छः घटा दिए तो आ गए चौदह। तो प्रोबेबिलिटी बतानी थी नॉट प्राइम की, तो ये आ गया हमारे पास फोर्टीन बाय ट्वेंटी, कैंसिल करा सात और ये दस, तो सात बटे दस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है हमारे पास x की वैल्यू दे रखी है, y की वैल्यू दे रखी है, हमें वैल्यू निकालनी है x की power minus one plus y की पावर माइनस वन, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले x की पावर जो माइनस वन है इसका मतलब होता है वन बाय एक्स, और y की पावर माइनस वन जो है इसका मतलब भी वन बाय वाई होता है, ठीक है। हमें x दे रखा है और y दे रखा है। तो देखिए अगर हमारे पास जो x है माइनस टू बाय थ्री दे रखा है और y जो है माइनस का थ्री बाय फोर दे रखा है। अब देखिए अगर ये जो है x minus two by three है और इसकी पावर अगर मैं माइनस में वन ले लूँ तो ये क्या हो जाएगा, ये उल्टा हो जाएगा, तीन ऊपर पहुँच जाएगा, दो नीचे आ जाएगा। इसी तरीके से y की पावर माइनस वन अगर मुझे निकालना है तो जो भी y की वैल्यू दे रखी है हम उसको उल्टा कर देंगे, तो माइनस का चार बट्टे तीन हो गया। तो माइनस एक्स की पावर माइनस वन की वैल्यू पता लग गई और y की पावर माइनस वन की वैल्यू पता लग गई। अब हमें निकालना है x की power minus one plus y की पावर माइनस वन।
तो माइनस का तीन बटे दो प्लस माइनस का चार बटे तीन, एलसीएम ले लेंगे तो छः आएगा, तीन तीन नौ, माइनस का नौ, चार दूनी आठ, माइनस का आठ, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का सत्रह बटे छः। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे वो क्वेश्चन जो कि ऑनलाइन एग्जाम में पूछे गए थे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.